अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज हम यूनिट नंबर फोर के टॉपिक नंबर टू में देखेंगे कि जब हम बच्चों को बावाज़ बुलंद कहानियाँ पढ़ के सुनाते हैं, चाहे वो कहानियाँ डिफरेंट जॉनरा से हों, चाहे वो उनके कंटेंट एरिया से हों, टेक्स्ट बुक से हों, डेफिनेटली रीडिंग के अंदर जो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ आती है वो आती है कि आपकी Vocabulary भी बढ़ती चली जाती है। और Vocabulary का बढ़ना क्यों ज़रूरी है? जब आप एक टेक्स्ट को पढ़ रहे हैं, स्पेशली जब बच्चे पढ़ रहे हैं, तो उसके अंदर जो अल्फाज हैं उनके मायने का बच्चों को जब तक पता नहीं होगा तब तक उन्हें समझ नहीं आएगी कि वो क्या पढ़ रहे हैं और उनका इंटरेस्ट डेफिनेटली कम होता चला जाएगा। तो जब हम बच्चों को रीडिंग देते हैं और आहिस्ते आहिस्ते हम कुछ चैलेंजिंग वर्ड्स उसमें डालते जाते हैं, बच्चों की ना सिर्फ कॉन्सेप्ट के बारे में इंफॉर्मेशन बेहतर होती है, उन्हें मुश्किल अल्फाज के मायने आते हैं, बल्कि अक्रॉस the curriculum जो आपकी डिफरेंट टर्म्स हैं वो उन्हें बेहतर तरीके से समझ सकते हैं। बिलखसूस जब बच्चा बहुत छोटा है, अभी वो इंडिपेंडेंट रीडर नहीं है, अभी उसकी अच्छी बैकग्राउंड नॉलेज नहीं है, अभी वो खुद नहीं पढ़ सकता, तो जो उसके सामने टेक्स्ट मौजूद है और उसमें मुश्किल अल्फाज या टर्म मौजूद है, उसके लिए एक मिडल पर्सन की ज़रूरत है। अब वो मिडल मैन आप टीचर से बेहतर कौन हो सकता है जो उसे पढ़ के बताएगा और ना सिर्फ बताएगा सुनाएगा, बल्कि वो ये भी बताएगा कि इसके मायने क्या हैं, आ, ये कहाँ इस्तेमाल होता है, और उसके बारे में अच्छी डिस्कशन बच्चे से कर सकता है। जब हम रेगुलर बेसिस के ऊपर बच्चों को टर्म्स इंट्रोड्यूस करवा रहे होते हैं तो बुनियादी तौर पर हम बच्चों को एक अपॉर्चुनिटी दे रहे होते हैं कि वो क्या सीखें, एकेडमिक एकेडमिक लैंग्वेज सीखें, आ, वो जो भी सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं उसकी। आ, दूसरी जो हमारे बिगिनर बिगिनिंग रीडर्स होते हैं, छोटे बच्चे होते हैं जिन्होंने अभी रीडिंग स्टार्ट की होती है, टीचर्स क्या करते हैं उनके लिए आप बेहतरीन तरीका वो ये ऑप्ट करते हैं कि वो उनके लिए ऐसी किताबें लाते हैं जिसमें सिंपल टर्म्स हों जो उन बच्चों को समझ आ सकें और वो बच्चे जो हैं उनको इस्तेमाल भी कर सकें और उनको इंजॉय भी कर सकें। आ, बच्चे जब रीडिंग कर रहे होते हैं उनकी इमर्जेंट रीडिंग स्किल्स डेवलप हो रही होती हैं या वो कोई नई आ, कोई कॉन्सेप्ट पढ़ रहे होते हैं, तो टीचर्स को चाहिए कि वो इनकरेज करें बच्चों को कि जो उसके अंदर Vocabulary यूज़ हुई हुई है वो उसको इस्तेमाल करें, उसे पढ़ें, उसको समझें और उसको डिस्कशन करें, ताकि वो इफ़ेक्टिव तरीके से जो कुछ उसके अंदर लिखा हुआ है टेक्स्ट के अंदर वो उसे समझ सकें। एक बेहतरीन तरीका है एक्सप्लेनेशंस का। आ, बच्चे जो हैं, जो टीचर्स उनको अल्फाज मायने बताते हैं और एक्सप्लेन करते हैं प्रॉपरली तरीके से, प्रॉपर तरीके का मतलब ये है कि वो ये बताते हैं कि इसका बैकग्राउंड क्या है, आ, ये अल्फाज कहाँ से आए और इसको हम कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं और ये कहाँ कहाँ इस्तेमाल होते हैं और इस टेक्स्ट में इसका क्या मायने है, वो तमाम एक्सप्लेनेशन से रिलेटेड Vocabulary बच्चे बहुत ही बेहतर तरीके से याद रखते हैं।
स्टडीज़ हमें ये बताती हैं कि जो भी आप नई लैंग्वेज सीख रहे होते हैं, चाहे वो साइंस की लैंग्वेज हो, चाहे मैथ की लैंग्वेज हो, चाहे आप हिस्ट्री या जियोग्राफी की लैंग्वेज सीख रहे हो, जब भी टीचर उनको वन टाइम बेहतर एक्सप्लेनेशन देता है उस वर्ड के बारे में, 22% चांसेस होते हैं कि वो बच्चे उस लफ्ज़ को याद रखेंगे, उस वर्ड को याद रखेंगे। एक्सप्लेनेशन हम कैसे बच्चों को दें? डेफिनेटली उनकी एज के मुताबिक दी जा सकती है। आ, जो अगर मुश्किल टर्म्स हैं या कॉन्सेप्ट हैं, हम उसे चाइल्ड फ्रेंडली तरीके से एक्सप्लेन करते हैं ताकि बच्चे जो हैं उसे समझ सकें। आ, उसके लिए आप पिक्चर्स का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, उसके लिए आप एक्शन करके भी उन्हें दिखा सकते हैं, प्रॉप्स भी दिखा सकते हैं। जो बेहतरीन तरीका आप समझते हैं कि इस उम्र के बच्चे को इस वर्ड की एक्सप्लेनेशन के लिए ये तरीका बेहतर है, हमें वो वैरायटी ऑफ तरीके इस्तेमाल करने चाहिए। टीचर्स जब एक टेक्स्ट पढ़ाने जाते हैं, प्लान आउट करते हैं कि आज हम ये बच्चों के सामने पढ़ेंगे, अगर वो उससे पहले ही उसमें मुश्किल अल्फाज को आइडेंटिफाई कर लें और उस मुश्किल अल्फाज की एक्सप्लेनेशन जो है वो बच्चों को रीडिंग से पहले, रीडिंग के दौरान करें, तो बच्चों की रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन बहुत बेहतर हो जाती है और ना सिर्फ उनकी रीडिंग बल्कि उनकी लिसनिंग कॉम्प्रिहेंशन भी बहुत बेहतर हो जाती है। इसके लिए ज़रूरी है कि टीचर्स प्लान आउट करके आएँ और प्लान करके प्रॉपर रीडिंग करें और अपने लेसन प्लान में इन चीज़ों को ऐड ऑन करें। ये एक्टिव प्रोसेसिंग के लिए बहुत ज़रूरी है। और डेफिनेटली जब आप कोई टेक्स्ट पढ़ रहे होते हैं तो उस टेक्स्ट को समझते हैं जब, तो आपका दिमाग उस इंफॉर्मेशन को प्रोसेस करता है। जैसे कि कंप्यूटर एक इंफॉर्मेशन उसके सामने आती है, वो प्रोसेस करने में टाइम लेता है और फिर आपको ये बताता है कि ये इन्फॉर्मेशन ये है। बिल्कुल जब हम कोई टेक्स्ट पढ़ रहे होते हैं, उसमें कोई सीन चल रहा होता है, कहानी या इन्फॉर्मेशन आती है, तो हम भी मेंटली इसको प्रोसेस करते हैं। We take some time to understand it कि ये क्या लिखा हुआ है। अब एक्टिव प्रोसेसिंग के लिए जब हम नए अल्फाज को इस्तेमाल कर रहे होते हैं, सिखा रहे होते हैं, तो वो कैसे काम करता है? आ, इसके लिए ज़रूरी होता है कि जो Vocabulary आप बच्चों को इंट्रोड्यूस करवाने जा रहे हैं आ, उसको आप फोकस करें अपनी रीड अलाउड में। जब आवाज़ बुलंद पढ़ रहे हैं तो उसको तरीके से पढ़ें, अच्छे तरीके से पढ़ें, एक्सप्लेन करके पढ़ें और क्लियर तरीके से पढ़ें ताकि बच्चों का फोकस वहाँ पे हो। आ, आप उसे प्रॉपरली बच्चों से डिस्कस करें आ, और उन्हें बताएं कि इन अल्फाज को कहाँ कहाँ इस्तेमाल किया जा सकता है, उसे इस्तेमाल करें, इनके सिनोनिम्स क्या हैं, इनके एंटोनिम्स क्या हैं, और आम कन्वर्सेशन में आ, या उससे मुतल्लिक डिस्कशंस में उन अल्फाज को बार बार लेकर आएँ ताकि ये पैसिव लिसनिंग ना हो। बच्चों को ये पता हो कि ये एक फैंसी वर्ड नहीं है जो कभी इस्तेमाल नहीं होता। बच्चों को ये अंदाज़ा हो कि ये वो वर्ड है जो हम अपनी कन्वर्सेशन में इस्तेमाल, एकेडमिक लैंग्वेज में इस्तेमाल करेंगे। टीचर क्या कर सकता है? आ, ऐसे वर्ड्स की सिलेक्शन कर सकता है, लिस्ट बना सकता है जो आगे वो कंटेंट एरिया में पढ़ने जा रहे हैं, बच्चों को इंट्रोड्यूस करवा सकता है, उस पर एक्टिविटी करवा सकता है, उन्हें कॉमन कन्वर्सेशन में लेकर आ सकता है। आ, जो एक्टिव प्रोसेसिंग होती है जिसके अंदर बच्चे बाआवाज़ बुलंद सुन भी रहे होते हैं, समझ भी रहे होते हैं, डिस्कस भी कर रहे होते हैं, डेफिनेटली वो टर्म देर तक याद रखते हैं। और जब एक ही टर्म वो मुख्तलिफ सब्जेक्ट में पढ़ते हैं और उनको एक्सपोजर होता है कि ये कहाँ कहाँ इस्तेमाल हो सकता है, चाहे वो कॉन्सेप्ट है या वर्ड है, तो भी उनको ज़्यादा देर तक याद रहता है। आ, अगर आप के सामने एक एग्जांपल यहाँ पे दी गई है। अगर आप बर्ड्स से रिलेटेड एक सीरीज़ लेकर आते हैं और बच्चों को वो बुक्स पढ़ाते हैं, अगर वो चार किताबों का पैकेज है और वो बर्ड्स के बारे में है, तो कुछ कॉमन वर्ड्स ऐसे होंगे जो बच्चे उन पांचों चारों किताबों में पढ़ेंगे। जैसे कि हमारे सामने बर्ड्स माइग्रेट करते हैं, वो नेस्टिंग करते हैं, और इससे रिलेटेड वर्ड जब वो बार बार पढ़ेंगे तो डेफिनेटली उन्हें वो देर तक याद रहेंगे और वो इसको इस्तेमाल करेंगे और उनकी Vocabulary बेहतर होती चली जाएगी।